है दोस्तों कैसे हैं आप लोग मैं दोगे जैशवल इसके पहले हम लोग उत्र पड़े ईश्पेशल में जनसंख्या में पहला पार्ट पर लिया था आज हम लोग उसके आगे पढ़ने जा रहा है जन जनसंक्या भागदाए और उत्र पड़ेश में आज इत के प्रश्ण कभी गलत नहों और जंगर्णा से खास कर गलत नहों सबसे पहले आप जोड़ीने के बाद बताएगा पिछले वीडियो में आपने क्या सभी प्रश्णों के जवाब दिया था या नहीं जो प्रश्ण आपको उसमें नहीं आये थे वह कमेंड करके आप यह पोस् सबसे बढ़ा फिर उससे छोटा तो यह किसी को पता यह कौन सा क्रम होगा यहां पर आप संदिया है कुसी नगर बलिया देवरिया शोनभर्द्र आपके शामने यह विकल्प हैं कूट है उसमें बताना है यस्टी का और ही क्रम में चली जली जली दोस्तों बताते चलते हैं आप अपना जबाब दीजेगा विकल्प A सही है B सही है C सही है D है आपके पास 20 सेकेंड जल्दी जबाब दीजेगा 20 सेकेंड में आप इस प्रशने का जबाब दीजेगा जल्दी जल्दी अगर आपको वास्तों में बहतर स्कोर करना है तो सेर करी जल्दी जल्दी चलिए आपने जवाब दिया तो मैं एक करम से पहले बता देता हूं फिर आप से कमेंट करके बताएगा इसका जवाब क्या होगा देखिएगा 2011 के जनगरना कनुसार सरवादिक यश्टी आबादी वाले पांच जीलिय अगर हम लोग देखें तो सबसे पहले पर आता है सोनभद्र पहले क्या आएगा सोनभद्र आएगा क्या आएगा सोनभद्र आता है दूसरे पगर हम देखेंगे तो बली आएगा दूसरे पर क्या आएगा बली आएगा बली किस करम पे दूसरे पे तीसरे पे देवरिया यहां पर दिया भी गया है तीसरा तीसरे पे देवरिय य्याईगा कि दिवरिय के बाद कुसी नगर चोधे पर कुसी नगर किया है चोधे पर अगर पूछा जाता यसरान्ग के मामले में प्पांचे में क्या है तो पांच मैं ये तो आपको класс ये ऐसे जिले है जो औरो ही क्रम में किसके अनुसार यस्टी जनसंख्या के आधार पर आपको घरते हुए क्रम में हमने आपको बता दिये अब चलते हैं फटा फटा अगले प्रश्ट के तरफ से चार विकल्प में से कौन सा विकल्प सही है आप कमेंट करके बताएगा कौन सा विकल्प मेरे द्वारा बताएगे नियम का फालो करके अगला प्रशनाप के सामने प्रशन नमबर 16 जल्देली फटा पर जुड़िएगा अप लोग चोड़ा प्रशनाप से पूछेंगे कि उत्तर प्रदेश की जियोन प्रत्यासा क्या थ पता नहीं सही बात हैंगे नहीं कथन किए रहा है कि उत्तर प्रदेश में भारत की जंशंख्या का सरवाधिक जमाव पाया जाता है जब किसका कारण है यह भारत का घना और बसा राजज़िवी है ये दिखते हैं इसमें आपके सामने चार प्रकार की विकल्ब दिया गया ह आपको बताना है AR दोनों सही है और AR के शही ब्याक क्या है क्या ये सही बात है जल्दी से कमेंट करके बताईएगा जी है मैं आपको पहले बता देता हूं उसके बाद आप बताईएगा विकल्प कौन सा सही है देखेगा उत्तर प्रदेश में भारत की जन संख्या का सरवाध इस प्रदेश का सरवाधिक जमाओ पा जाता ये बात सही है इंकि भारत का सबचे घना वसा राज ये गलत है तो आप कमेंट करके बताईए-गा कि भारत का सरवाधिक घना राजी कौन सा है मतलब घना का मतलब यहां पर किस आधार पर होगा जन घंथा अधिकी आधार पर जल्दी से comment करके बताइएगा भारत का सबसे ज़्यादा जनगरत वाला राजी कौन सा है इस प्रकार A सही है और R गलत है ऐसा आपको बिकल्प नंबर 3 मिलेगा माने C क्या है इसका बिकल्प क्या होगा C होगा क्या होगा C इसका रैट एंसोर होगा आगे बढ़ते हैं 2017 के सामने आगिया 2011 के जनगर्णा कन अब उतरप्रदेश में सरवाधिक अनसुचित जाती जनसंख्या वाला जिला कौन सा है जल्दी से बताईएगा सबसे ज्यादा अनसुचित जारत नहीं है अनसुचित जाती वाला जिला कौन सा है जल्दी बताईए comment करके बताईएगा यसी आबादी वाला जिला कौन सा है जल्दी इस कमेंट करें जवाब दीजे आपके पास 20 सेकंड है जल्दी अली कमेंट करें जवाब दीजेगा 20 सेकंड है आपके पास इस प्रशन का जवाब देने के लिए 20 सेकंड है आपने कमेंट करके जवाब दीजे आर अगर आपको ल होouri सितापूर है ऑभा इलहाबाद दूसरे स्थापूर थे हैं जाचा आप खेंपुर्ख्यक्री तो अकर आप लिखना चाहें तो यसी आबादी वाले पांच बड़े उत्त्रप्रदेश सूरी चितापूर ईलहाबाद आजमगड कि ह疫र सीतापूर हैं प्राजमगड होगा सरीतापूर एलहाबाद ॐड्या था को अगर पांचवा पूछ लेता तो पांचवा लखीम पूर्खी रही है अब इससे छोटा प्रशन में एक से आप से पूछेंगे इसका उत्तर क्या होगा इसका उत्तर 20 का राइट एंसर होगा एक छोटा सा प्रशना बताईएगा कि सबसे कम अंसुचित जाती वाला जिला कौ कुंसा है जल्दी से कमेंट करके जवाब दीजेगा चलिए आपने जवाब नहीं दिया में उत्तर बताता है उसका उत्तर है बागपत क्या है बागपत अगला प्रशन नंबर 18 है 2011 की जन गंड़ना की अनुसार सरवादिक सा छड़ता वाले चार जिलो का और वही करम है और जल्दी बताईएगा जल्दी बताईएगा सरचत्ता क्रम में चार जिले कौन-कौन से हैं जल्दी बताईए भाई साब आप लोग इतना धीरे-धीरे चार जिलो का साच छर्टा में बताईए इसका मतलब गौतम बुद्धनगर पहले पहले प्या है गौतम बुद्धनगर जहां पर असी दसमलो लिखना चाहिएगा गौतम बुद्धनगर लगभग लगभग माकेड़े बता रहे हैं आपको लिखेंगे लिखरीजेगा गौतम बुद्धनगर असी दसमलो लोग परसेंट फिर कानपूर नगर फिर कानपूर है आपका कानपूर कितना है किसे को पता है 79.65 परसेंट लगभग उसके बाद औरया है औरया के बाद यहां तक त लगभग उसका मतलब बिकल बी राइट एंसवर और इटामा के बाद इटामा के बाद क्या है गाजिया बाद आता है जनगर्ना के अनुसाद 2011 सरवादि साचर्था वाले चार जीले का और उहीं क्रम में देखा जाए सबसे जादा गौतम बुद्धनगर 80.2 परसेंट आता है गाजियाबाद 78.07 परसेंट एक छोटा से प्रशन हम आपसे पूचेंगे अमीद करते हैं इसका जवाब देंगे नूंतम साचर्था वाले जिला कौन सा है उत्तर प्रदेश का सबसे कम साचर्था वाला जिला कौन सा है जल्दी से कमेंट करके जवाब दीजिएगा 46.74 परसेंट है नाम बताईएगा उसका आपके पाथ 10 सेकेंड है जल्दी से बताईएगा यार वाई से आप लोग कमेंट करके जवाब नहीं दे रहे हैं यह लाइप क्लास चल लेगा लाइप देख रहे हो ठीक नहीं बाद मेंगर देख रहे हो तो सरावस्ति है भया कौन कौन सा सही है अमीद करते हैं आप इस प्रस्ति का जवाब जरूर देंगे जरूर देंगे पताईए क्या होगा यहां पर है चलिए हम इस पर चर्चा कर लेते हैं इस वीडियो को अपने शवीशातियों को सेर कर दिजेगा ओनलेंग क्लास और नोट्स भी उपलब्द हैं नीचे मोबाइल नमबर आपको दिख रहा होगा 6306324367 इस पर कॉल करके आप हम वाट्सेप करके ओनलेंग क्लास नोट्स अम यह वीडियो पोचे और उन लोगों का भी लाव हो जाए ठीक है और हमारा फिस्बूक पेच इलेनी बिदुर्गे से आप फिस्बूक यूजर है तो उस पर भी आप हमारे साथ जोड़ सकते हैं देखिएगा 2011 जनगर्णा के अनुसार नियूंतम साच्छर्ता वाला जिला स स्रावस्ती अभी हम लोगों बात किया था। इसका मतलब एक सही है क्योकि सबसे कम साच तर अगर्णा स्रावस्ती जिला का है कितना कर करके बता Marsh 22,74 procent सब्से कम साच्छर्टा वाला जिला स्रावस्ती फिंस मजा इस किन साटर अगला प्रशनाप का है सरी सिय निया सबसे ज्ञाया प्रफ्त वाला कि अदिया है वहcoin और ग्न को पूरा इली चेंगा हम उस पर निक होगा कि यहां जानते है рахिने अब लगते चलिका देखिए हमने आपको बता था है गता है लिंगानुपात क्या होता है एक हजार पूर्शौ पर निवास करने महिलाओं के संक्या को हम लिंगानुपात क CCP कहते हैं एक हजार चोबिस है सबसे जादा किसका जौनपूर का है जोनपुर कितना है एक हजार चौबिस कितना है एक हजार चौबिस है दिवरिया का जो तीसरे स्थान पर है उसका है एक हजार सत्र है एक हजार सत्र है दिवरिया का और जो तीसरे स्थान पर है दूसरे पर आजम गड़ है एक हजार उन्नेज प्रताब गड़ चोथे पर है न पहले पर क्या है जोनपूर 1024 दूसरे प्याजमगर 1019 दिवरिया 1017 अगला है टॉपिक क्या रहा है नियूंतम जन घनत वाला जिला ललितपूर है जन घनत तो किशे कहते हैं एक किलो मेटर पर एक वर किलो मेटर निवास करने वाले प्रतिवेक्ति की संग्या को क्या कहा जात जल्दी से कमेंट करके बताईए क्या नियूंतम जन घनत वाला जो जिला है वह ललितपूर है कल हमने बताया था कल के टॉपिक आर आप लगाता रेगूलर मेरी वीडियो देख रहे होंगे तो आप यह तुरंद बता देंगे कि यह कथन सही है या नहीं जल्दी से कमेंट क जिला ललितपूर है सबसे कम जन घनत वाला जिला उत्तरपदेश कौन सा है ललितपूर है क्या है ललितपूर है ठीक है तो आगे बढ़ें आप इसके बाद कोई दिकत कोई समस्या से एक चोड़ी से रिक्वेश्ट है कि इस वीडियो को अपने सभी साहते को शेयर कर दिज हैं तो फेश्बूक पर हमारे इलैनी दुर्गेश को साच करके फेश्बूक पर जुड़े रहिएगा जहां पर इस पीडिया इसकी नोटस हम आपको प्लब देकर आदेंगे साथी साथ अगर आप टेलिगराम भी यूच करते हैं नहीं यूच करते हैं तो टेलिगराम पर जरू जुड़िएगा इस तरह के सभी बड़ी वीडियो आपको टेलिगराम पर जरूर मिलते जाएंगे तो निंतम जनगनत वाला जिला ललितपूर है एक चोटा सा प्रश्ण पूछेंगे कि जनगनत ललितपूर का कितना है ठीक है तो कमेंट करके बताएगा कि सरवाधिक जनगनत वाला जिला कौन सा है कल हमने बताया था सरवाधिक जनगनत गाजियाबाद 3971 वेकति प्रतिवर किलोमीटर 3971 वेकति गाजियाबाद है आगे आते हैं मतलब इसका दो बात तो सही हो गई कि कथन एक सही है और कथन तीन चौथे में देखते हैं नगर नि निगम चेत्र बताइए नगर निगम कमेंट करके बताइए नगर निगम चेत्र की जनसंख्या क्या धार पर राजिका सरवाधिक जनसंख्या वाला नगर कानपूर है बताइए जली से आपके पास 20 सिकंड है बताइए जली से बताइए एलिस कमेंट करेके वीया कितना कहां है वीया सरवार्ण खांदी क्या है कानपूर नगर होगा कि गाजियाबाद देखे सहरी अबादी की बाद देखा जाये तो सबसे जादा सहरी अबादी वाला जिला गाजी अबाद है क्या है गाजी अबाद गाजी अबाद है और यहाँ पे दिया है कानपूर नगर तो यह कथन गलत है ठीक है यह कथन गलत है और जब यह गलत है तो सही क्या हुआ एक और तीन आई यह कूट का चैन करते हैं एक और तीन कहां पे है तो एक और तीन आपका जो मिला वो मिला है विकल्प नंबर बी में एक और तीन है कॉंसर्ट के लिए रोता है आगे वड़ेंगे हम लोग अगला प्रश्ण की तरफ आते हैं प्रश्ण नंबर बीस उमीद करते हैं अब इस प्रश्ण का जवाब जरूर देंगे कल भी हमने इसके बारें बताया था ज़ 2011 के अनुसार राज में एक हजार बालकों पर बालिकाओं की संख्या क्या है यहां पे जन घंत्त की बात हो रही है जल्दी से बताईएगा जन घंत्त क्या है उत्तर प्रदेश का अभी हमने लिंगानुपाद लिंगानुपाद की बात कर लिंगानुपाद की बात कर लिंग बालिका सिसुओं की संख्या और अगर केवल बालिका की बात करता नोनों बात को मैं बता रहा हूं तो वह होता 912 क्या है 2001 में अगर जनगरना देखे तो 898 में था कितना था 898 में ठीक अब बढ़कर लिंगानुपात 912 हो गया लेकिन यहां पे जो आपका प्रश्ण पूछा गया है वो क्या पूछा है राज्य में सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला क्या है सिसुगर पूछा क्यों सिसु की बात कर रहा है तो वह है कौन सा अगर जिला पूछ देता तो क्या होता सबसे ज्यादा बलरामपूर सबसे कम बागपत तो आप ज़रा कमेंट करके जबाब दीजेगा क्या होगा इसका बताइए क्या होगा कि बताइए प्राश्च नमर 20 क्या होगा 902 सही जबाब 902 जिनने उने बताए दम सही जबाब है आपका 902 राइट एंसवर है 2011 की जंगर्णा के अनुशार एक हजार बाल्कों पर बालिकाओं की संख्या 902 है कितना है 902 एक दम राइट एंसवर है 902 जिनने उने बताए आइए उनके जबाब शही है क्या है उनके जवाब शही है ठीक है जी हाँ 0 से लेकर 6 आयू वर्ग तक जो लिंगा नुपात है वो 902 है 1000 पुर्शों पे ठीक है जबकि 2001 से 11 दोरान इन्हीं लिंगा नुपात की कमी 14 की आई है कितनी क्या है 14 की आई है ठीक है आगे बढ़ते हैं ये 06 कितना है ये है 902 लि कि अग्ते हैं अग्ले प्रश्न की तरत अग्ला प्रश्नन को सामने कि 2001-2011 के आबाधी में ब्रदेश की जन संख्या की ब्रिदी दर क्या रही तो जल्दी करना ना भूलिएगा इसके बारे में मैं कुछ महत्पूर्ची युजे बताने जा रहा हूं उसे भी आप लिख लीजिएगा देखिए 2001 में जो राज की जनसंख्या थी वह कितनी थी किसी को पता है 16 करोण 61,95,921 थी जो 2011 की जनसंख्या में बढ़कर 19 करोण 98,12,341 हो गई जो तरपरदेश राज की सबसे जादा जनसंख्या वाला राज बन गया जबकि अगर ब्रिद्धी देखा जाए कुल कितने की ब्रिद्धी होई तो 3 करोण 36,14,420 इतनी जनसंख्या की ब्रिद्धी होई 2001 से लेकर 2011 तक जो 20,10 मलो 2-2% था कितना था बीश दस मलो 2-2% इस प्रकार दिएगे परशन का जो विकलप होगा वो क्या होगा डीस का राइट एंसोर होगा डी क्या होगा सही जबाब होगा अगर पूछा जाता कि पुरुष जनसंख्या कितनी बढ़ी या पुरु जन संख्या कितनी है 2011 जनकरना का नुसार तो कमेंट करके बताएगा उत्तर प्रदेश में पुरु जन संख्या कितनी है तो 52.7% है जबकि महिला 40.3% है ठीक है ये 2001 की जन संख्या का नुसार अगर 52.2 2011 से है 47.7% 2011 से है ठीक है आगे बढ़ते हैं अगले क्रम में अगला प्रशना आपके सामने है उसके चार टो कूट भी दिये गया है कूट दिया गया है 2011 के अनुसार जन संख्या के घटे क्रम में जिलो की सही अवस्थिती क्या है जल्दी से आप कमेंट करके बताएगा जिलो की सही सिती क्या है घटे क्रम में तो बताएगे सबसे ज़्यादा जन संख्या वाला जिला क्या है और सबसे कम वाला कौन सा है जल्दी जल्दी कमेंट करके बताएगा इलहाबाद, गाजियाबाद, मुरादाबाद, लखनोग क्या होगा कमेंट करेंगे जल्दी सिक्दम जल्दी जल्दी कमेंट करेंगे अपने जवाब दीजिएगा भी याज इतना समय लग रहा आप लोग को सरवादीक जनसंख्यावला जिले सबसे ज़्यादा कौन सा है इलहाबाद सबसे ज़्यादा क्या है इलहाबाद पहले पे है मुरादाबाद दूसरे पे मुरादाबाद पर उसके बाद तीसरे पे गाजियाबाद चोत्य पे आजमगड और पांचवे पे लखनव इसके बीच में क्या है आजमगड है क्या है आजमगड और पांचवे पे लखना हुआ है लेकिन हाँ पे हामें क्रम से लिकना है तो यहां पे चौथा ईक्राम में से चौथे यह होगा तो देखिए चौत्य करम में कहां पे इस प्रकार दिए प्रशान का विकल्प क्या होगा क्या होगा इसका राइट अपलब थे हमारे ऑफ सकते हैं और पीडियाफ नोट्स के लिए भी टेलीग्राम पे, फेस्बूक पे इस दोनों जगा उपलब्द है, टेलीग्राम पे जरू जुड़िएगा, अगर आप वीडियो हमारी देख रहे हैं, तो टेलीग्राम पे जरू जुड़िएगा हमारी अपसे रिक्वेस्ट है, ठीक है, आगे बढ़ते जाता कि उत्तरपदेश का सबसे कम जनसंख्यावला जिला कौन सा है, तो उसका उत्तर होता क्या, कमेंड बाक्स में आप जरूर दीजेगा, वहां कि कुछ चीजे प्रशिद्ध हैं, और उस प्रशिद्ध के बारें बताएगा, तब तक हम अगले प्रस्ट में चलते हैं, नहीं बताएंगे, महोबा, क्या था, महोबा, सबसे कम जनसंख्यावला जिला, उत्तरपदेश का महोबा है, और पुरू जनसंख्यावला है, इलहाबाद और जादा, और महिलाबादी वाले सबसे बड़ा इलहाबाद, दोनों इलहाबाद है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं प्रश्ट नमबर तेश्ट में आपको बताना है मैं यह नहीं बताऊंगा मैंने कई बारे प्रश्ट का जिक्र किया है और इसके सारे डेटा आपने पास सुरच्छित रखेगा परिच्छा के दिश्टिकोंड से सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है और अपने साथ कॉपी कलम लिए लिखते चलिएगा जी हापके जवाब सही है गौतम बुद्धनगर अप सही जवाब गौतम बुद्धनगर स गाजियाबाद पाचाएं पाता है 78,07% इस प्रकार आप इसके डेटा भी साथ में लिखते चलेंगे तो आपके लिए हो सकता है महत्वपूर्ण कुछ हो जाए यहां पर दिए चोटा प्रस्टन जो PCS 2011 पूछा गया है 2011 के अनुसार निम्नि मेंसे क्या सही नहीं है मतलब आप एक बात असपर्ष्ट है कि तीन विकल्प आपका सही है और एक विकल्प सही नहीं है वही सही विकल्प को आपको जो गलत विकल्प है उसे बताना है यह है उत्तर प्रदेश PCS 2011 का पूछा प्रश्टन है मुमीद करता हूं आप इसको जरूर बताएंगे इसमें से कौ साड़े 16% जन संख्या निवास करती जी हां उत्तर प्रदेश में पूरी जन शंख्या का पूरी आबादी का साड़े 16% जन संख्या निवास करती है यह सही है अर्था विकल्प ए राइट एंस्वर आगे बढ़ते हैं अब कह रहा है बी यहां देश के सरवाधिक बच्चे पाजाते जी हां यहां पे देश के सबसे ज्यादा बच्चे पाजाते यह भी शही है क्या रहा है इसकी दसकी ब्रिद्धी 17.7% है इसका लिंगा नुपात 912 है जो पहले 600 कितना था आप तो पता होगे आपको 912 है इसकी पहले क्या था आट सो अंठान में था चौदा की बृद्धि हुई है पहले कितना था आट सो अंठान में था इसमें गलत क्या है इसकी 10 की बृद्धि जो है 7.67 पर्षेंट जो है यही जो गलत है तो यही सही है क्योंकि यहाँ पर गलत कथन के बारे यहाँ पूचा था यहाँ पर दसकी जो बृद्धी है उत्तरपरदेश की है वह 20.2 22% है क्या है? 20.2 22% है क्या है? 20.2 22% है और यह Wire 17.67 दिया है इसलिए ये गलत है और जो गलत है वही सही है वेकि नहीं में पूछा है क्या हुआ आपको समझ में आ रहा है चलिए आगे बढ़ते हैं आगे प्रिशन के आपके सामने आ चुका है 2011 के अनुसार सही कूट को चुनिए यहाँ पर देखे कूट दिया गया है आपका समय सुरू होता है अब आपको यह बताना है कि क्या सही होगा दली बताएगा देखे काफी बला प्रिश्ण है और यहाँ पर दिया गया ध्यान से दिखेगा 2011 के अनुसाल कूट का सही चुनिये कह रहा है कि छित्रफल में वहाद देश चोथा बड़ा राज्य है छित्रफल में देश का चोथा बड़ा राज्य है सही बात है फिर कह रहा है देश की जनसंख्या का 16% उगदान है उत्तरफट देश की बारे में इसका यौनुत पात राष्टी औसत से अधीक है इसके साथ छर्टादर औसत से कम है ठीक है अब यहाँ पे चार जिलों के बारे में दिया है जरा उनके बारे में आप चल्दी से प्रश्ण को बता दे क्या होगा बताईए इसमें दिखे क्या है यह बीच में जो आ चुका यह गलत है यह गाजियाबाद और लखनो यह नहीं है इसमें से इसका बिकल्प साइद कर गया है इसका बिकल्प कर चुका है तो मैं आपको बता जाता हूं इसका बिकल्प कर चुका है प्रश्ण नमबर पचीस का ब देखिया आपके सामने आ चुका है, कह रहा है कि यह देश का चोथा बड़ा राज्य है, यह देश की जनसंख्या का 16% योगदान देता है, इसका योन उनपात राष्टी उसत से अधिक है, और इसकी साचर्ता दर राष्टी उसत से कम है, किसकी बात कर रहा है, यह 2011 का नुसा क्या होगा, जल्दी बताएगा, देखिया यहां बता रहा है, यह च्छेत्रफल में देश का चौथा बड़ा राज्य है, ठीक है, तो यह बात भी शही है, यह क्या है, यह देश में च्छेत्रफल का चौथा बड़ा राज्य है, ठीक, और दूसरी तरफ यहां क्या कह रहा किंगा सकते हैं यहां पire यह जंसंक्राइब कितना देता है 116 योगदान देता है ठीक अधिश की मुट्री परसेंट यही शही है यह भी शही है पिर कर देखा जाए तो 912 है इसका मतलब क्या है यह राश्टी होसात से अधीक है जरा कमेंट करके बताएगा कि इसका लिंगान उपाच कम है यह जधा है यह सही है मतलब इसकी शारता दर और अधीक से कम है तो बताएगे इसकी साच्चा दर क्या है करके साचरतादर किया है देखेंगे साचरता दर की बात करे तो उत्तर प्रदेश की साचर्टा दर अगर महिला से कम है या अधिक है कमिन करें कि ज़रूर जवाब दीजेगा आप सभी लोग सच्षरतादर के बारे जवाब जरूर दीजेगा कि भी यह कुल सचा कितना संसर्ट स्मलो साथ परसेंट है ठीक और जब कि यह क्या है संदसर दसमलो 7% है तो बताइए साचाथादर क्या है बड़ी है घटी है क्या हुआ है दीखिए आउसस साचाथादर अगर 2011 दिखा जाए संदसर दसमलो 7% है ठिक तो क्या होगा बड़ी है कि कम हुई है आप लोग बताई नहीं रहें तो इस प्रश्ण का जो यहाँ विकल्प है कि कौन सा कथन सही उत्तर चुनिए तो इसमें दिखिए जो कूट है इसमें गलत है तो आप लोग हमें कमेंट करके यहां बताईएगा कि इसमें से कौन कौन सही है और कौन गलत है ठीक है आप इसमें से comment करें बताइएगा इसमें कौन सा कथन सही क्योंकि यहां पर जो कूट दिया गया है वह गलत है मैं कूट का उत्तर जो है वो कलत है लिए इस पर चैनल का जवाब आप कमेंट स्क्यनमें में दीजेगा और यहां को कमेंट स्क्शन में इसका उत्तर बता से कम है देखिए कम वाला ये भी शही है इसका मतलब यहां पर विकल्प तीसरा गलत है इसलिए दिक्कत हो रहे ये कूट में तो आप इसका जबाब कमेंट सेक्शन में जरूर दीजेगा आगे बढ़ते हैं प्रेश नंबर 26 की तरब 26 में बताईएगा 2011 कनुसार किस जिले में सबसे कम महिला साचरता है जल्दी कमेंट करेंगे बताएगा सबसे कम महिला साचरता कौन सा है तो जल्दी से अपना जबाब कमेंट सेक्शन में देते रहिएगा इस वीडियो को अपने शवी शायते को सेर करना ना भूलिएगा देखिए अगर साचरत जी हां सबसे कम 211 प्रदेश की किस जिले में सबसे कम महिला साथ चड़ता है इसमें आपसा नहीं नहीं दिया वो सबसे कम तो है आपका स्रावस्ति है फिर मल रामपूर है फिर उसके बाद बहराईच है बदायों है रामपूर है अच्छा दिये गए प्रस्ण के इससाप से Tam रामपूर होगा तीज़ा सबसे कम तीसरा है बदाइव चोथा है सबसे कम 40.09 और रामपूर है चार परसेंट चार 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 इसलिए यहां पर इस दियेगे प्रस्णिक आप से रामपूर होगा ठीक है जी हाँ और कोई समस्य आपको अगर आ रहे हो तो कमेंट करके देख सकते हैं क्योंकि बात ने करके हम लोग कमेंट सेक्षन पर ही अगला प्रश्ण है 2011 जनगर्णा के अनुसार राज में सबसे कम सिसू लिंगान पात कहा है बताई सिसू लिंगान पात सबसे कम कहांपे है अं लिंगान पात में ने बता दिया था कमेंट बताईए सबसे कम सिसु लिंगानुपात कहां पर है दिखिए सबसे कम यहां पर पूछा है न सबसे कम बागपत में है सबसे कम बागपत में है 2011 के जनगरना कुछ सारी जीरो से च्छा आई उवर का पूछा जाता है यह बागपत है सबसे ज्यादा बलरामपूर है सबसे ज़्यादा बल्रांपूर बल्रांपूर सबसे ज़्यादा गर पूछत आ तो बल्रांपूर सबसे कम पूछा इसलिए बाकपत गार सुनिएगा जादा बाकपत अल्छन पूछ नॉन्बर28 दिखिएगा आपके लिए महत्तफोर्पूर्ण पूर इतीके on-line class के दिए Samad जानकारी ले सकते हैं हमारे नोट से जो आपको घर तक होम डिलूरी दी जाती है तो कैसे पहुचेगा वह आप 630634367 पर वार्टसेप करके जान सकते हैं साथ हमारे टेलीग्राम पे जो दुर्गेश सर्च करके आप वहां से जोड़ सकते हैं दिसक्रिप्σιन में उसकी लिंक होगी आप टेलीग्राम जरो जोइन कर लिजेगा विगी सभी स्बिछ प्रष्णों की पिड़ेफ पिस्रीज आपको हाँ पर उप्लब्ध हो जाएगी महत्पुर लेक्चर महत्पुर नोटस सभी आपको टेलीग्राम पर हमारे फिसूप क्या होगा जल्दी से बताईएगा सरवादिक साच्छर्था वाला जिला गौत्वम बुध्धनगर है ठीक है उत्तरप्रदेश का अस्सी दस्मुल में दो और कमेट करके बताईएगा भारत का सबसे जादा साच्छर्था वाला राज्य कौन सा है उसका जवाब कमेट सेक्ष उसका जवाब हम आपको नहीं मिताएं कि इसके पहले हम ने बतादिया है। को सिंअगई बताई लुक 2 बताई क्या होगा और नहीं रहें कि अभ 26326 साथ है है कि अब नहीं बताएं इसका जवाब ने बता दिए कमेंट सेक्षन सेक्षिन में दीजेगा ठीक है इसका चटेन आपको कमेंट C7 में देना है किसका जवाब कमैंट सेक्षिन में बताएंगे नहीं बताएंगे चलिए मता देते हैं साथ चली एक यह प्रॉणत आक चलिए कन employee कमेंट देखिएगा उत्तर प्रदेश का सबसे कम सबसे कम जनसंख्या वाला उत्तर प्रदेश का सबसे कम जनसंख्या वाला धर्म कौन सा है कमेंट करके जवाब जरूर दीजेगा सबसे कम जनसंख्या वाला धर्म कौन सा है किस धर्म के लोग उत्तर प्रदेश में सबसे कम हैं तो वीडियो कैसा लगा क्या आप चाहते हैं इसी तरह हम आपको उत्तर पते स्पेसल की वीडियो लगातार क्रम से देते रहें अगर इस वीडियो से संतुष्ट होईएगा तो सभी को सेयर करिएगा और आप कमेंट करके बताएगा इसके बाद जन संक्या के बाद हम और किस टॉपिक आप बताएंगे जिस पर सब लोग ज्यादा बता देंगे उसी टॉपिक के आधार पर हम उत्तर पते स्पेसल की वीडियो बराते रहेंगे और चोटा सा प्रशन पुछेंगे उत्तर प्रदेश का राज की पुष्प क्या है तो मैंने जो प्रशन पूछा ध्यान बुद्रगेश आप इलनी बुद्रगेश किसी वी सोचल प्रटफॉर्म से जोड़ सकते हैं नोट्स के लिए टेलीग्राम पे जरू जुड़िएगा जहां पे आपको एक ही जगर टेलीग्राम पे सारी चीज़े उप्लब्द हो जाएंगी तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए और अंधितक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद बेस्ट आफ लट जय हिंद जय भारत